नमस्कार दोस्तों, क्या आप अपने घर के लिए एक washing machine खरीदने की सोच रहे हैं? पर इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज्ड है कि इसके लिए आपको कौन से टाइप का washing machine जो है वो खरीदना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा है तो you are at the right place. इस वीडियो को पूरा देखें और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, मार्केट से जब आप कोई नया एक washing machine खरीदने जाते हो तो बेसिकली आपके सामने दो ऑप्शंस रहते हैं। पहले क्या है कि ज़्यादा ऑप्शंस थे, but with the update of the technology हमारे पास अभी फिलहाल दो ऑप्शंस है। एक है front load automatic washing machine और दूसरा है top load automatic washing machine. पहले क्या है कि सेमी ऑटोमेटिक और मैनुअल भी आते थे, पर फिलहाल क्या है कि सभी लोग जो है मतलब ऑटोमेटिक में कन्वर्ट हो गए हैं। पर जो दो ऑप्शंस है वो क्या है कि front load और top load, इन दोनों में से आपको कौन सा वाला मशीन जो है वो खरीदना चाहिए। तो देखिए, based on your requirements and budget, इन दोनों में से कौन सा मशीन जो है वो आपके लिए परफेक्ट है वो आपको सिलेक्ट करना है। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको ये सभी चीज़ें समझ में आ जाएगी, जैसे कि इसकी प्राइसिंग, कौन सा जो है वो मतलब यूज़र फ्रेंडली है, कौन सा जो है वो मतलब बेटर वॉशिंग क्वालिटी प्रोवाइड करता है, बेटर Drying प्रोवाइड करता है, फिर इनके features, power consumption, maintenance and services, तो इन दोनों में से कौन से मशीन में ये चीज़ें जो है वो बेहतर है। तो बेसिकली इन दोनों ही मशीन्स के बीच के सभी डिफरेंसेस जो है मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, ताकि आप अपना डिसीजन ले सको। क्योंकि डायरेक्टली आपको ये नहीं तय कर लेना है कि जो भी महंगा है वो मतलब front load जो है मतलब महंगा आता है तो हमें खरीद लेना है। आपको अपनी रिक्वायरमेंट्स कंसिडर करनी है यहाँ पे, क्योंकि देखिए एक बार आप डिसीजन ले लेते हैं, खरीद लेते हैं, तो बाद में ये चेंज नहीं हो सकता। ये क्या है, कम से कम 10 से 15 साल तो टिकते ही है। और हाँ, ये दोनों ही types के washing machine की ऑनलाइन परचेज लिंक, जिसमें आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और इंस्टॉलेशन भी मिल जाएगा। और ये दोनों ही मशीन जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है, front load और top load की, ये क्या है कि 15-15 साल तक टिकता है वैसे मशीन है, मैंने खुद से रिव्यू करके डाले हैं। पर फिलहाल आपको वहां पे क्लिक नहीं करना, ये वीडियो देखना है ताकि आप अपना डिसीजन ले सको कि उन दोनों में से आपको कौन सा वाला, अ, washing machine जो है वो प्रीफर करना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले तो हम बात करते हैं ये front load ऑटोमेटिक और top load automatic, अ, washing machines के बेसिक डिफरेंस से। तो top load washing machines की बात करें तो उसमें क्या है कि ऊपर एक डोर दिया हुआ होता है जहां से आप मतलब क्लोथ्स जो है वो मतलब, अ, लोडिंग और अनलोडिंग करते रहते हैं। इसकी साइज जो है वो मतलब कंपैरेटिवली कॉम्पैक्ट रहती है, यानी कि छोटी रहती है as compare to the front load washing machine, और इसके कारण ये स्पेस भी कम इस्तेमाल करता है। ये काफ़ी अफोर्डेबल रहते हैं और इसमें कम फीचर्स होने की वजह से ये मतलब ऑपरेट करना इसे ईजी होता है। हालांकि इसके बारे में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे, पर ये हो गया इसका बेसिक इंट्रोडक्शन। और front load washing machine की बात करें तो इसमें फ्रंट में एक डोर दिया हुआ होता है जहां से मतलब क्लोथ्स हम लोडिंग और अनलोडिंग करते हैं। ये मशीन्स लुक वाइज थोड़े इसकी डिज़ाइन थोड़ी मतलब अट्रैक्टिव रहती है, फिर इसमें फीचर्स थोड़े ज़्यादा रहते हैं as compare to top load washing machines, और इसकी Efficiency भी थोड़ी as compare to top load ये ज़्यादा होती है। इसके बारे में भी हम डिटेल में आगे देखेंगे। हालांकि आपको इन दोनों के बीच के सभी बेसिक डिफरेंसेस जो है वो मतलब समझ में आ चुके होंगे। तो चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं इनकी बजट और प्राइसिंग की।
तो Top Load washing machine की बात करें तो ये आपको मार्केट में दस हज़ार से लेकर के पचास हज़ार रुपये तक मिल जाते हैं, based on its brands, features and capacity. मतलब बेस्ड ऑन दिस इसकी प्राइस जो है वो वेरी होती रहती है। वही अगर front load washing machine की बात करें तो इसकी प्राइस रेंज जो है मतलब बीस हज़ार से लेकर के एक लाख बीस हज़ार तक वेरी होती रहती है। फिर से based on its brand, features and performance, capacity even. तो considering pricing obviously top load washing machine थोड़े अफोर्डेबल रहते हैं, सस्ते रहते हैं, बट बेस्ड ऑन दिस आपको अपना डिसीजन नहीं लेना है। हमें इनके सभी डिफरेंसेस जो है वो डिटेल में जान लेने हैं और फिर जा करके आपको अपना डिसीजन लेना है। इसकी परचेज लिंक तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाने वाली है। तो चलिए हम वन बाय वन इन दोनों ही मशीन्स को स्टार देंगे। तो प्राइसिंग एंड बजट के मामले में क्या है कि top load washing machine थोड़ा आगे निकल जाता है, तो यहाँ पे इसे मिल जाता है वन स्टार। और चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ, जो है यूजर फ्रेंडलीनेस, यानी कि कौन सा washing machine जो है वो मतलब यूज करने में आसान रहता है, समझने में, ऑपरेट करने में आसान रहता है। तो दोस्तों Top Load washing machine में फीचर्स कम रहने के कारण ये क्या है कि इसे यूज़ करना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि इसको समझने में मतलब इतनी परेशानी नहीं होती। कोई नया पर्सन अगर इसे यूज़ करता है तो वो भी मतलब थोड़ी ही देर में मतलब ये यूज़ करने लगेगा, क्योंकि इसमें फीचर्स कम रहते हैं। तो एक बात हो गई यूज़र फ्रेंडलीनेस में इसको समझना, इसको ऑपरेट करना। दूसरी चीज़ है हेल्थ कन्वीनियंस, जहाँ पे Top Load machines में हमें और एक फ़ायदा मिल जाता है कि इसमें क्लोथ्स जो है वो मतलब लोडिंग और अनलोडिंग करने में हमें झुकना नहीं पड़ता। तो अगर आपके घर में कोई एजेड पर्सन है जिसको मतलब कमर में, स्पाइन में या फिर घुटनों में प्रॉब्लम है, तो उनके लिए ये मशीन जो है वो बेस्ट रहेगा। और similarly front load washing machine में क्या है कि वाइसा वर्सा, देखिए इसमें ज़्यादा फीचर्स होने के कारण इनिशियली इसे समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मतलब कोई भी इसे आकर के इस्तेमाल नहीं कर सकता, पहले तो इसको समझना पड़ता है कि ये ऑपरेट कैसे होता है, क्योंकि हो सकता है कि fabric कोई और टाइप का हो और आप वॉश किसी और मोड में कर रहे हो तो ये fabric खराब हो सकता है। तो यूज़र फ्रेंडलीनेस के मामले में फिर से यहाँ पे Top Load washing machine को मिल जाता है वन स्टार। ओके, तो हमारा फर्स्ट पॉइंट था प्राइसिंग एंड बजट, दूसरा पॉइंट था यूजर फ्रेंडलीनेस, और अब हमारा तीसरा पॉइंट है बेटर वॉश क्वालिटी। कौन सा washing machine हमें बेहतरीन वॉश क्वालिटी प्रोवाइड करके देता है? तो देखिए Top Load washing machine की बात करें तो इसमें वो ड्रम जिसमें हम क्लोथ जो है वो मतलब टॉप से लोडिंग और अनलोडिंग करते रहते हैं, वो क्या है कि वर्टिकल एक्सिस के अराउंड घूमता रहता है। इसमें हमारे क्लोथ्स पूरे तरीके से पानी में सबमर्ज रहते हैं और फिर इन कपड़ों को वर्टिकल एक्सिस के अराउंड इस ड्रम में स्पिन किया जाता है। तो साइंटिफिकली ये प्रूवन है कि इन कपड़ों में सभी जगह पे यूनिफॉर्मली डिटर्जेंट जो है वो मतलब नहीं पहुंच पाता, क्योंकि ये क्लॉथ्स जो है मतलब एक ही एक्सिस के अराउंड घूमते रहते हैं, और इसीलिए ये वॉशिंग के मामले में इतना एफिशिएंट नहीं है as compare to front load washing machine. क्योंकि देखिए front load washing machine में क्या होता है, ये ड्रम जिसमें हम क्लोथ्स लोड और अनलोड करते हैं ये वर्टिकल नहीं बल्कि हॉरिजॉन्टल दिया जाता है।
जहाँ फ्रंट में से हम इसको लोडिंग अनलोडिंग करते हैं। और ये ड्रम जो है वो घूमता हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अराउंड है। और इस ड्रम को पार्शियली मतलब आधा ही वाटर से मतलब भरा जाता है और ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अराउंड घुमाया जाता है, स्पिन किया जाता है। तो इस तरह से ये क्लोथ्स क्या है कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अराउंड तो घूमेंगे ही, पर ग्रेविटी के कारण वाटर का जो मतलब फ्लो है वो वर्टिकली भी रहेगा। तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तरफ क्या है कि यूनिफॉर्मली हमारा लिक्विड डिटर्जेंट जो है वो पहुंच पाएगा और इसीलिए इसमें हाथों जैसी धुलाई मिल जाती है। एंड वन मोर थिंग, इसमें जो भी टाइप का fabric हम डालते हैं उस मतलब मोड पे ऑपरेट कर सकते हैं क्योंकि इसमें फीचर्स ज़्यादा होते हैं। तो obviously front load automatic washing machine की Washing Efficiency जो है मतलब सबसे बेहतर है। तो यहाँ पे एक पॉइंट मिल जाता है front load automatic washing machine को। ओके, फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट रहेगा कि इन दोनों में से कौन से मशीन में हमें बेहतर Drying मिल सकता है। तो देखिए, कोई भी मशीन में क्लोथ्स को ड्राई करने के लिए ड्रम को तेजी से घुमाया जाता है, स्पिन किया जाता है और इस ड्रम की रोटेटिंग स्पीड को आरपीएम यानी कि, अ, रोटेशंस पर मिनट में नापा जाता है। अब देखिए, जिस washing machine में ड्रम स्पिनिंग स्पीड जो है मतलब ज़्यादा है, ऑब्वियसली उसकी मतलब Drying Efficiency जो है वो भी बढ़िया होगी। तो देखिए, कोई भी टॉप लोडिंग washing machine में एज पर द ब्रांड इसकी ड्रम रोटेटिंग स्पीड जो है मतलब अप टू 900 आरपीएम होती है और front load automatic washing machine के ड्रम की स्पीड रहती है अराउंड 1500 RPM as per the brand. तो देखिए, अब स्पिनिंग एंड Drying के मामले में फिर से front load automatic washing machine जो है बाजी मार जाता है। यहाँ पे फिर से इसे मैं एक, एक स्टार दे देता हूँ। तो फिलहाल दोनों ही मशीन यहाँ पे टाई कर रहे हैं, दोनों के पास दो दो पॉइंट्स है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इन दोनों ही मशीन्स के फीचर्स की। तो देखिए, इस मामले में हमने ऑलरेडी बात कर ली है। Top load washing machine में क्या है कि फीचर्स कम होने के कारण ही ये अफोर्डेबल मिलता है और front load automatic washing में क्या है कि फीचर्स थोड़े ज़्यादा है। तो चाहे कोई भी टाइप का fabric हो, आप उस मोड में उसे रन करके, उस प्रोग्राम में उसे रन करके उस fabric को वॉश कर सकते हैं बिना उसको डैमेज किए। तो फिर से फीचर्स के मामले में यहाँ पे front load automatic machine को मिल जाता है 1 स्टार, टोटल इसके हो गए 3 स्टार और टॉप लोडिंग washing machine का हो गया 2 स्टार। तो फिलहाल front load automatic washing machine जो है वो इस रेस में आगे है। अब हम बात करते हैं इन दोनों ही मशीन्स के Power Consumption की। ये चीज़ बहुत ही मैटर करेगी। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, अ, top load washing machine में हमारे कपड़े जो है वो मतलब पूरे तरीके से पानी में सबमर्ज रहते हैं। तो ये ड्रम को पूरे तरीके से पानी से हमें पहले भरना होता है और फिर इस क्लोथ से और वाटर से भरे इस पूरे ड्रम को हमें घुमाना है। तो इसके लिए ऑब्वियसली, अ, इलेक्ट्रिसिटी Power Consumption जो है वो ज़्यादा चाहिए होगा as compare to, uh, front load, जिसमें ड्रम जो है वो मतलब पार्शियली ही भरा हुआ होता था। तो इसका वेट थोड़ा कम होगा और इसे घुमाने में Power Consumption भी कम चाहिए होगा। तो मोटा-मोटा अगर हम देखें तो front load automatic washing machine जो है मतलब 25% तक आपकी बिजली जो है वो बचाएगा, मतलब कि 25% तक आप पावर सेव कर पाओगे। तो इस मामले में फिर से front load automatic washing machine आगे निकल जाता है और इसको मिल जाता है एक और स्टार। Front load के हो गए 4 स्टार और Top Load के हो गए 2 स्टार। और अब आता है हमारे कंपैरिजन का लास्ट पॉइंट, ये है मेंटेनेंस एंड सर्विसेज। तो दोस्तों front load automatic washing machine में, अ, डोर फ्रंट में होने के कारण इसमें हमें क्या है कि वाटर को लीक नहीं होने देना, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो लॉन्ग टर्म में हमें क्या है कि इसका गास्केट और ग्रिप जो है वो मतलब चेंज करनी है या फिर मेंटेन तो एटलीस्ट करनी होगी।
और दूसरी चीज़ ये कि front load automatic washing machine में फीचर्स ज़्यादा है, हमें मालूम है, तो डेफिनेटली जितने ज़्यादा फीचर्स उतने ख़राब होने के चांसेस भी ज़्यादा रहते हैं। कोई आम सर्विसमैन जो है वो इसे रिपेयर नहीं कर पाएगा। वही अगर हम top loading washing machine use करते हैं तो उसको मतलब कोई भी आसानी से रिपेयर भी कर पाएगा और इसमें डोर जो है वो टॉप में होने के कारण लीकेज के कोई चांसेस ही नहीं रहेंगे, तो ये मेंटेनेंस भी कम हो जाएगा और Power Consumption तो कम है ही। तो मेंटेनेंस एंड Service के मामले में यहाँ पे top load washing machine जो है आगे निकल जाता है। तो total top loading washing machine के हो गए थ्री स्टार और front load washing machine के हो गए फोर स्टार। तो अल्टीमेटली अगर हम देखें तो लॉन्ग टर्म में front load washing machine थोड़ा सा आगे निकल जाता है, पर फिर भी मैंने आपको बताया था कि based on your requirements and budget आपको अपना डिसीजन लेना है। और based on this concluding remark आप आसानी से तय कर पाओगे कि इन दोनों में से आपको कौन सा वाला मशीन जो है वो खरीदना चाहिए, not based on the star. ये फोर स्टार थ्री स्टार तो क्या है कि मशीन की मतलब कैपेबिलिटीज पे मैंने स्टार दिए है बेस्ड ऑन यूजर रिव्यूज। पर आपकी रिक्वायरमेंट्स कंसिडर करते हुए देखिए, अगर आपके घर में स्पेस थोड़ी कम है, मतलब कि washing machine रखने की स्पेस थोड़ी कम है, या फिर इनिशियल बजट आपका कम है, मतलब आप थोड़ा अफोर्डेबल मशीन चाहते हैं, फिर अगर आपके घर में अलग-अलग पर्सन जो इस मशीन को यूज़ करते रहते हैं तो मतलब सभी को ये मशीन ऑपरेट करना आसान नहीं होगा, या फिर हो सकता है कि आपके घर में कोई बुजुर्ग है, कोई एजेड पर्सन है जिसको मतलब कमर का, स्पाइन का, घुटनों का कोई प्रॉब्लम है और ये मेंटेनेंस सर्विसेज की झंझट में आप नहीं पड़ना चाहते हैं, तो इन कंडीशंस में आपको top load washing machine prefer करना चाहिए। अभी देखिए आपके घर में कोई एक ही पर्सन ऐसा है जो कि मशीन ऑपरेट करने वाला है और वो मतलब ये सीख लेता है कि इसे ऑपरेट कैसे करना है, और बेहतरीन वॉश क्वालिटी अगर आप चाहते हैं, सभी types के fabric आप इसमें एफिशिएंटली वॉश करना चाहते हैं, Power Consumption के लिए आप थोड़ा कंसर्न है और केयरफुली अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो क्या है कि आपको डेफिनेटली एक front load automatic washing machine ही खरीदना चाहिए। क्योंकि देखिए अगर आप केयरफुली इसे यूज़ करते हैं, ठीक से इसे यूज़ करते हैं, तो इसकी लाइफ भी मतलब पंद्रह साल तो आराम से टिक जाएगा ये। और फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, ये दोनों ही types के washing machine की ऑनलाइन परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे ऐड कर दी है, जो कि बेहतरीन क्वालिटी के है, इसकी लाइफ बढ़िया है, इसमें आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और इंस्टॉलेशन भी फ्री में मिल जाएगा। वहाँ जाकर के आप इसे परचेस कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो informative लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। This is all for today, thank you for watching.